सर्दियों के मौसम में अगर गर्मा गर्म पत्ता गोभी के पराठे मिल जाएं तो फिर क्या बात है। खाने में ये पराठे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और यमी लगते हैं। ऊपर से एकदम सॉफ्ट, करारे, क्रिस्पी और अंदर से इनके स्टफिंग सराबोर। ये देखिए, स्टफिंग चारों तरफ से फैली हुई है, कोई भी एक कोना नहीं बाकी है कि स्टफिंग ना हो। इस पराठे की रेसिपी में हम वो सारे टिप्स एंड ट्रिक्स बताएंगे जिससे आपके पराठे एकदम परफेक्ट बनेंगे, ना ही फटेंगे और ना ही स्टफिंग बाहर आएगी। ट्राई कीजिए ये रेसिपी और अगर अच्छी लग जाए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम है उमा रावत और स्वागत है आपका foodzlife में।
ये रेसिपी थ्री स्टेप्स में कंप्लीट हो जाएगी। पहले स्टेप में हम डो तैयार कर लेंगे। एक बड़ी सी परात के अंदर दो कप मल्टीग्रेन आटा ले लेंगे और इसके अंदर ऐड करेंगे नमक स्वाद के अनुसार। पौना छोटा चम्मच अजवाइन ऐड करेंगे, थोड़ा सा क्रश करके ऐड करेंगे। चूँकि गोभी के पराठे हैं तो अजवाइन ज़रूरी है। एक छोटी चम्मच कसूरी मेथी यानी कि फेनुग्रीक लीव्स ऐड करेंगे, थोड़ा सा मसल कर ऐड कीजिएगा। ये सभी फ्लेवर्स पराठों में एक अलग ही जान डाल देते हैं। आटे को अच्छे से मिक्स करेंगे, उसके बाद इसमें एक कप पानी ऐड करेंगे। पानी थोड़ा थोड़ा करके ऐड कीजिएगा अंदाज़न, और एक नरम आटा आपको लगाना है। इस वीडियो में सबसे पहली टिप आपके लिए यही है कि आटा आपको नरम लगाना है। अगर आप सख्त आटा लगा दोगे तो पराठे आपके फटेंगे, स्टफिंग बाहर आएगी, फिर पराठे बनाने में मज़ा नहीं आएगी। दोस्तों, आटे को आपने बहुत अच्छे से मल्हार देना है, बहुत अच्छे से गूंदना है, हल्का हल्का पानी लगाकर। जितना अच्छा आप आटा गूंदोगे उतना ही ज़्यादा ग्लूटेन डेवलप होगा और आपके पराठे बहुत ज़्यादा नरम बनेंगे। आटा एकदम नरम तैयार हुआ है। अब इसके अंदर दो चम्मच तेल लगाकर हम इसे वापस से थोड़ा सा गूंद लेंगे। इससे होगा क्या, जब आप पराठे करारे सेकेंगे ना तो ऊपर की जो क्रस्ट है वो क्रिस्पी बनेगी। अब इस आटे पे थोड़ा सा तेल लगाकर इसे ढक देंगे रेस्ट के लिए, तब तक हम स्टफिंग तैयार करते हैं। पराठों की स्टफिंग होने वाली है बहुत मज़ेदार, क्योंकि इसमें जाएगा ये पत्ता गोभी। पत्ता गोभी को हम बंद गोभी भी बोलते हैं या फिर पात गोभी भी। यहाँ पर आप देख सकते हो पत्ता गोभी किस तरीके का है, एकदम फ्रेश ताज़ा ग्रीन। इसके ऊपर के पत्ते हम हटा देंगे। और आप एक चीज़ और सीख लो कि पत्ता गोभी कैसा लेना चाहिए। बहुत ज़्यादा बड़ा पत्ता गोभी नहीं लेना चाहिए और ना ही बहुत ज़्यादा ढीला या लूज़। टाइट पत्ता गोभी और छोटे पत्ता गोभी लीजिएगा हमेशा। इसमें धनिया जाएगा और थोड़ी सी हरी मिर्च भी जाएगी। अगले स्टेप के अंदर हम इस पत्ता गोभी को ग्रेट कर लेंगे कद्दूकस के अंदर, जिससे स्टफिंग पराठों से बाहर नहीं आएगी, ये अंदर ही सेट हो जाएगी। इस तरीके से आपने ग्रेट कर लेना है। पत्ता गोभी कट कर तैयार है। स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। एक पैन गरम करेंगे, इसके अंदर एक छोटा चम्मच सरसों का तेल गरम करेंगे और पौना छोटा चम्मच साबुत क्रश धनिया ऐड करेंगे। पौना छोटा चम्मच ही साबुत जीरा ऐड कर लेंगे। इन दोनों चीज़ों का फ्लेवर इस स्टफिंग में बहुत बढ़िया आता है। अब इसके अंदर हम हींग ऐड करेंगे, पौना छोटा चम्मच या फिर तीन से चार पिंच। पत्ता गोभी है तो इसके अंदर हींग ज़रूर ऐड कीजिएगा। और ये मसाले अच्छे से चटक चुके हैं। अब हम इसके अंदर अदरक ऐड करेंगे बारीक कटी हुई एक बड़ा चम्मच। आँच को इस टाइम मीडियम टू लो रखिएगा। हरी मिर्च ऐड कर लेंगे तीन और एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक कटा हुआ ऐड करेंगे। प्याज को बहुत ज़्यादा नहीं कुक करना है। अब इस टाइम पे आंच को तेज़ कर लेंगे प्याज ऐड करते ही, एंड then इसके अंदर हम पत्ता गोभी ऐड करेंगे ये बारीक कटा हुआ।
अब इस स्टफिंग को चटपटा बनाने के लिए इसके अंदर कुछ मसाले ऐड करेंगे। एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच कश्मीरी मिर्च और तीखी लाल मिर्च पाउडर मिक्स करके ऐड करेंगे। दो से तीन पिंच होममेड गरम मसाला ऐड करेंगे। इसकी रेसिपी आप हमसे ले सकते हैं। स्टफिंग को और भी मज़ेदार बनाने के लिए इसके अंदर आधी छोटी चम्मच आमचूर पाउडर ऐड करेंगे। आप इसके अंदर चाट मसाला पाउडर भी ऐड कर सकते हो और इसे फटाफट मिक्स करेंगे। अब इस पॉइंट पे आपको चूल्हे की आंच का बराबर ध्यान रखना है। आंच को तेज़ रखिएगा और तेज़ आंच पे फटाफट मसालों को भुनना है और इस स्टफिंग को हमें बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है। अगर आप इस स्टफिंग को कम आंच पे ढक कर पकाओगे तो ये पानी रिलीज़ करेगा। हमें ये टेक्सचर नहीं चाहिए, हमें ये स्टफिंग एकदम ड्राई और खिली खिली चाहिए। अब आप देख सकते हैं पैन के अंदर बिल्कुल भी पानी नहीं है और अब हम गैस को बंद करेंगे और इसे ठंडा होने देंगे पूरी तरीके से। स्टफिंग हमारी ठंडी हो चुकी है, हमने इसे फ़ैन के नीचे रख दिया था थोड़ी देर के लिए। अब आप देख सकते हैं पैन में पानी भी बिल्कुल नहीं है, ये स्टफिंग एकदम सूखी खिली खिली बनी है। अब बारी आती है इसके अंदर कुछ और चीज़ें ऐड करने की। अब आप सोच रहे होंगे हमने इसके अंदर नमक नहीं ऐड किया। अगर गर्म स्टफिंग में आप नमक ऐड करोगे तो ये पानी रिलीज़ करेगा, फिर बहुत सौगी हो जाएगी स्टफिंग। तो नमक अब इस पॉइंट पे आपने ऐड करना है ठंडा करने के बाद। अब आधा मीडियम साइज़ का प्याज बारीक कटा हुआ ऐड करेंगे इस स्टफिंग के अंदर। जब स्टफिंग ठंडी हो जाए उसके बाद ही ऐड कीजिएगा ये सारी चीज़ें, बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है। थोड़ी सी कटी हुई हरी धनिया ऐड करेंगे एक मुट्ठी के करीब, फटाफट मिक्स कर लेंगे। और अब आप इसका टेक्सचर देखिए, ये अच्छे से भरते बनेगा, इसमें पानी बिल्कुल नहीं है और ये बहुत बढ़िया स्टफिंग तैयार हुई है। यहाँ पर हमारे दो स्टेप्स कंप्लीट होते हैं। चलिए चलते हैं थर्ड स्टेप की तरफ। हमारा डो रेस्ट कर चुका है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और मुलायम बना है। इससे पराठे बहुत अच्छे बनेंगे। इसके पेड़े तोड़ लेंगे, लोइयाँ तोड़ लेंगे, जितने मर्ज़ी आप बड़े पराठे बनाना चाहते हो उतनी लोई ले लीजिए। एक प्लेटफॉर्म लेंगे और इस पर थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे, चिकना कर लेंगे। उसके बाद इस लोई को चिकना करेंगे और गोल कर लेंगे। इसके बाद इसे फ्लैटन करेंगे और थोड़ा सा इसे बड़ा कर लेंगे। तो आपने ध्यान रखना है इस टाइम आपको किनारियों की साइड को पतला रखना है और बीच की साइड को मोटा रखना है। हमेशा ध्यान रखिए स्टफिंग वाले पराठे बनाते टाइम, इससे आपके पराठे बिल्कुल परफेक्ट बनेंगे। अब स्टफिंग को हम अंदर रखेंगे, दो से तीन बड़े चम्मच भर भर कर इसके अंदर आप स्टफिंग रखिए, पराठे फटेंगे नहीं। अब आप इसे लॉक कर दीजिए इस तरीके से और ऊपर का थोड़ा सा बचा हुआ हिस्सा आप ऐसे करके ट्विस्ट करके तोड़ दीजिए। अब स्टफिंग भरी इस बॉल को थोड़ा सा चपटा करेंगे ताकि ये बेलने में इजी रहे। थोड़ा सा उंगलियों से, हल्की उंगलियों की सहायता से इसे चपटा करेंगे। अब इसे सूखे आटे में डस्ट कर लेंगे। उसके बाद हम इसे थोड़ा सा और फ्लैटन करेंगे ताकि जो इसकी स्टफिंग है ये चारों तरफ फैल जाए। जब आप इसे बेलें तो ये फटे नहीं। अब इसे हम हल्के हाथों से बेल लेंगे। हमने यहाँ पर मीडियम साइज़ का लोई लिया था तो हमारे पराठे मीडियम साइज़ के हम बना रहे हैं। यहाँ पर हमारा पराठा एक बेल कर रेडी है। ये देखिए स्टफिंग बिल्कुल भी बाहर नहीं आई है। सेम ऐसे ही बाकी के पराठे भी सेम ट्रिक्स लगाते हुए बेल लेंगे। आप इसे हाथों से भी ऐसे किनारों के साइड से चपटा कर सकते हो और बीच का हिस्सा थोड़ा मोटा रखना है और स्टफिंग रखिए और भरकर बेल लीजिए।
दोस्तों, अगर आपको गोभी के पराठे, मूली के पराठे, पनीर के पराठे, इस तरीके के स्टफिंग वाले पराठे या फिर दाल के पराठे की रेसिपीज़ चाहिए, breakfast के लिए बहुत ही बेस्ट नाश्ता होता है। आप अगर चाहते हैं ये रेसिपीज़ तो हमें कमेंट कीजिएगा, हम आपको उनके लिंक प्रोवाइड करेंगे। और अगर आप विंटर स्पेशल आसान तरीके से मक्का और बाजरा रोटी बनाना चाहते हैं घर पे, तो आप हमें बताइए, हम आपको उन वीडियोज़ के लिंक भी प्रोवाइड करेंगे। दोस्तों, ये पराठा रेसिपी अगर आपको थोड़ी सी भी पसंद आ रही है ना तो लाइक दीजिएगा और शेयर कीजिएगा इसे ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ। हमारे पराठे बेलकर तैयार है। अब हम एक आयरन तवा गरम करेंगे और इस पर ये पराठा प्लेस कर देंगे। ध्यान रखना है तवा अच्छे से गर्म होना चाहिए। अब हम एक तरफ ऐसे ब्राउन स्पॉट्स पड़ने पे पराठा पलट कर तेल या घी लगा लेंगे दोनों साइड से। आप जो भी खाना पसंद करते हो, अगर असली मज़े चाहिए पराठे में तो आप देसी घी से इसे सेकिएगा। आँच को मीडियम रखेंगे और इन पराठों को दोनों साइड से तेल या घी लगाने के बाद दबा दबा कर सेकेंगे ताकि पराठों की ब्राउन चित्तियाँ गोल्डन हो जाएं और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी और करारी लगे। ये पराठे जितना ज़्यादा आप अच्छे से सेकोगे दबा दबा कर, इनमें गोल्डन स्पॉट्स आएंगे, उतने ही करारे पराठे बनेंगे, बहुत ही मज़े के बनते हैं। आप ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब आप इन पराठों की रंगत देखिए, बहुत ही ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहे हैं। जितने ज़्यादा आपको ये आंखों से दिखने में सुंदर लग रहे हैं, उतना ही ज़्यादा स्वाद बने हैं ये पराठे। आप हमारी बातों पे तो बिल्कुल भी मत जाइएगा, आप इन्हें ट्राई कीजिएगा। ट्राई करेंगे तभी आप इसके स्वाद ले पाएंगे। ये पराठे देखिए इतने ज़्यादा नरम और सॉफ्ट हैं, मुलायम हैं और अंदर इनके स्टफिंग सराबोर, कोई भी एक कोना ऐसा नहीं बचा होगा, नहीं दिख रहा होगा जहाँ पे स्टफिंग फैली ना हो। तो हमने आपको बहुत सारे टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ ये पत्ता गोभी के पराठे बनाने सिखाए। उम्मीद है कि आपके ये बहुत ज़्यादा काम आएंगे इन फ्यूचर और आपको ये रेसिपी भी ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आप चाहते हैं कि मुझे पता चले कि आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो फटाफट एक लाइक they दीजिए और शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye.